हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आरती, स्वागत है आपका मेरी किचन में। राधे राधे फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे पालक की बहुत ही लाजवाब सब्जी और जो बच्चे पालक नहीं खाते हैं वो भी पालक खाने लग जाएंगे और बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होगी और बहुत ही आसान तरीके से बनाएंगे। बस आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपको रेसिपी पसंद आए तो Please Like, सब्सक्राइब और शेयर कीजिएगा, बेल आइकन को दबाइएगा। इसके लिए मैंने 500 ग्राम पालक लिया है, इसे अच्छे से धो लिया है और इसे डंठल समेत ही मैंने काट लिया है। ज्यादा बिल्कुल पत्ते नहीं लिए, थोड़ा सा डंठल भी लिया है। अब एक पैन में पानी गर्म करेंगे, उसमें ये पालक डाल देंगे और सिर्फ दो मिनट के लिए इसे हम उबाल लेंगे, जिससे कि इसका जो पानी होता है ग्रीन वाला वो निकल जाए। पालक को कभी भी उबालें, जो इसका ग्रीन पानी होता है उसे फेंक देना चाहिए, क्योंकि लेडीजों को जो झाइयों की प्रॉब्लम होती है वो आयरन की एक्स्ट्रा की एक्स्ट्रा हो जाता है हमारे शरीर में तब होती है। और अगर हम उस पानी को पीते हैं तो फिर वो झाइयाँ और बढ़ने लग जाती हैं और ये सेहत के लिए भी अच्छा नहीं होता है। या तो पालक को कच्चा ही काट के बनाए, अगर उबाला है तो ये पानी फेंक दें। इस तरह से पालक देखिए अच्छे से हो गया है, नरम हो गया है। अब हम इसे निकाल लेंगे एक छलनी में। एक छलनी में निकालने के बाद इस पे हम थोड़ा सा ठंडा पानी डालकर अच्छे से इसे मतलब थोड़ा ठंडा कर लेंगे, जिससे कि इसका सारा पानी हम निचोड़ सकें आराम से। इसी तरीके से आप भी आराम से छलनी में ही इसका पानी निचोड़ सकते हैं। और अब एक मिक्सी जार लेंगे, उसमें ये सारा पालक डाल देंगे, क्योंकि हम बिल्कुल इसे फाइन पीस लेंगे और थोड़ा थोड़ा पानी भी डाल सकते हैं आप अगर पीसने में दिक्कत करें तो। इस तरीके से हम इससे ज़्यादा पतला नहीं करेंगे इसे, और एक बर्तन में ट्रांसफर कर लेंगे। अब इसमें डालेंगे हम बहुत थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर, बहुत ही थोड़ा सा, आधी चम्मच से भी आधा, एक चौथाई चम्मच डालेंगे हल्दी पाउडर और नमक भी हम इसमें एक चौथाई चम्मच ही डालेंगे। और अब इसमें डालेंगे हम एक कटोरी बेसन। बेसन पालक को अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसमें इसी तरीके से, जैसे हम आटा गूंथते हैं इस तरह से इसे बेसन और पालक को मिक्स करेंगे। बहुत ही हेल्दी और पौष्टिक सब्जी बनती है ये और बहुत ही टेस्टी लगती है, यकीन मानिए एक बार जरूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही लाजवाब रेसिपी है ये। देखिए ये इतना अभी भी ये पतला है तो हम इसमें एक कटोरी बेसन और ऐड कर देंगे। बेसन को भी अच्छे से पालक में मिक्स कर लेंगे और थोड़ा सा इसे टाइट इसका डो लगा के तैयार कर लेंगे, जैसे हम आटा गूंथते हैं रोटी के लिए, सेम ऐसा ही डो लगा के तैयार करेंगे। देखिए बिल्कुल तैयार हो गया डो लगकर। और अब हम इसमें थोड़ा सा ऑयल डालेंगे, चाहे आप मस्टर्ड ऑयल डालिए चाहे आप रिफाइंड ऑयल डालिए, कोई सा भी तेल यूज कर सकते हैं, घी भी यूज कर सकते हैं, क्योंकि पालक और बेसन चिपकता है हाथों में, तो इस तरह से डो लग के तैयार हो गया है। अब हम थोड़ा सा हाथों पे ऑयल लगा लेंगे और एक लोई ले लेंगे, तो हम बिल्कुल राउंड शेप में कर लेंगे, हल्का हल्का सा दबाते हुए, और फिर हम इसमें थोड़ा थोड़ा बेसन लगाते हुए इसे बेल लेंगे। इस तरह से बेसन लगाएं, आप आटा भी लगा सकते हैं, अगर बेसन से आपको ज़्यादा चिपक रहा है तो आप बेसन आटा लगा सकते हैं। वैसे ये इतना नहीं चिपकेगा क्योंकि इस पे ऑयल भी लगा दिया है। और ज़्यादा इसे बहुत ज़्यादा टाइट नहीं करना है, इसे इतना ही पतला रखना है। इस तरह से हम एक रोटी बेलते हुए इसे बेल लेंगे और फिर फोल्ड करेंगे तो हल्का सा जब लास्ट में रह जाएगा पार्ट इसका तो इस पर थोड़ा सा पानी लगाकर चिपका देंगे, जिससे कि ये खुले नहीं। हल्का सा इसे प्रेस कर लेंगे, थोड़ा सा दबा देंगे इसके जोड़ को, ये बिल्कुल भी नहीं खुलेगा इस तरीके से। और देखिए इस तरह से हम बना के तैयार कर लेंगे। अब एक पैन में पानी लेंगे और उसमें एक उबाला लगा लेंगे पहले और फिर इसमें ये उबालने के लिए डालेंगे।
और ये बिल्कुल भी जैसे ही बनने लग जाएंगे सही से, कच्चे नहीं रहेंगे, उबल जाएंगे तो ये ऊपर आ जाते हैं। अब इन्हें दो मिनट के लिए उबाल लेते हैं। अब एक मिक्सी जार में मैंने तीन टमाटर काटे हैं बड़े साइज के, इन्हें हम पीस लेंगे और इसमें दो हरी मिर्च भी डालेंगे। हरी मिर्च का बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इस सब्जी में। अब देखिए ये भी उबल गए हैं, ऊपर आ गए हैं, सभी अच्छे से पक गए हैं। तो अब हम इन्हें निकाल लेते हैं पानी से। या तो आप इन्हें चिमटे की मदद से निकाल लीजिए या पूरा पानी किसी छलनी में डाल के इन्हें एक बारी निकाल लीजिए, कोई दिक्कत नहीं होती है, ना ये ज़्यादा फूटते हैं ना टूटते हैं। और ये थोड़ा थोड़ा जो पानी छोड़ते हैं इस तरह का पानी हो जाता है, ये बेसन की वजह से हो जाता है। देखिए निकाल लिए मैंने, सभी तैयार कर लिए हैं। अब एक कढ़ाई में हम एक चमचा मस्टर्ड ऑयल लेंगे। तेल अच्छे से गर्म हो गया है तो हम इसमें एक चम्मच साबुत जीरा डालेंगे, एक कटा हुआ प्याज इसमें ऐड करेंगे और थोड़ा सा ये मैंने सात आठ लहसुन की कलियों को कूट लिया है मामदस्ते में, तो इन्हें भी डाल देंगे। इसका बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। और आप चाहें नहीं लहसुन खाते हैं तो आप स्किप भी कर सकते हैं, कोई बात नहीं। अब इसे प्याज को अच्छा सा गोल्डन ब्राउन भून लेंगे, जले नहीं, बराबर चलाते हुए। जब ये अच्छे से भून जाएगी तो इसमें हमने जो टमाटर का पेस्ट बनाया था वो डाल देंगे। दो मिनट के लिए टमाटर को अच्छे से भून लेंगे और अब इसमें हम करेंगे कुछ मसाले ऐड। और बहुत ही कम मसालों से मैं खाना बनाना सिखाती हूँ। इसमें मैंने बहुत ही हल्दी एक चौथाई चम्मच ही डाला है, क्योंकि पालक की सब्जी है तो हल्दी कम ही चलेगा। चम्मच डालेंगे इसमें लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच डालेंगे इसमें धनिया पाउडर और नमक स्वाद अनुसार रखेंगे, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे। और अब अच्छे से सभी मसालों को भून लेंगे। मसाले को अच्छे से भून लेंगे और इसमें जब ये तेल रिलीज करने लग जाएगा तो हम आधी कटोरी से कम पानी डालेंगे और इसे पकने के लिए छोड़ देंगे। और ये पालक और बेसन के गट्टे बिल्कुल तैयार हो गए, ठंडे हैं बिल्कुल। तो अब हम इन्हें काट लेंगे। मसाला भी अच्छे से पक जाएगा। और देखिए रोल में ये जो बीच में हॉल है इसमें अच्छे से मसाला चला जाएगा और बहुत ही टेस्टी सब्जी लगती है इस वजह से। अब मसाला देखिए तेल भी ऊपर आने लग गया हल्का हल्का सा, तो अब हम इसमें ये पालक के गट्टे ऐड कर देंगे। और देखिए देखने में इतना टेस्टी लग रहा है, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है सब्जी। कोई भी घर का घर का मेंबर ये नहीं बोलेगा कि सब्जी टेस्टी नहीं लग रही। बच्चे बड़े बूढ़े सभी खाएंगे। चाप भी भूल जाएंगे आप इसके सामने, सोया की चाप जो खाते हैं हम, सोया चाप खाते हैं, बिल्कुल उससे भी अच्छा टेस्ट लगता है इसका। और बहुत ही हेल्दी और पौष्टिक तो ये सब्जी है ही, क्योंकि पालक और बेसन से बनके तैयार हुई है। अगर आप सब्जी को इतना ही सूखा रखना चाहते हैं, सूखी सब्जी खाना चाहते हैं, तो इसे थोड़ा सा पानी डाल के पाँच मिनट के लिए पकाएंगे। लेकिन मैं इसे थोड़ा पतला रखूंगी सब्जी को, क्योंकि बेसन और गट्टे की सब्जी टाइट हो जाती है ठंडा होने पर। तो इसमें थोड़ा सा मैं उबला हुआ पानी डाल रही हूँ, कच्चा पानी नहीं डालना है। दो कटोरी मैंने इसमें उबला हुआ पानी डाला है। और, और अब इसे हम पाँच मिनट के लिए ढककर पकाएंगे, जिससे कि इसकी भाप भी निकलती रहे थोड़ा सा इसका, और बिल्कुल ढकना भी नहीं है। देखिए सब्जी बनके बिल्कुल रेडी तैयार हो गई है। रेसिपी पसंद आए तो एक बार आपसे फिर से रिक्वेस्ट कर रही हूँ, प्लीज़ मुझे लाइक सब्सक्राइब कीजिएगा। बिल्कुल सब्जी तैयार है।
अब आप इसे मैं इसे सर्व कर लेती हूँ। मैं आपको बोल रही हूँ मुझे सर्व करनी है, सॉरी। इस तरह से हम सब्जी को सर्व कर लेंगे। देखिए देखने में लग रही है ना कितनी टेस्टी, इसी तरह से ये खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी है। आप बनाइए, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और वीडियो पूरी देखने के लिए friends thank you for watching. ऐसे ही मेरे मैं न्यू न्यू वीडियो डालती रहती हूँ, तो प्लीज़ मुझे मेरी वीडियो देखा कीजिए, बहुत मोटिवेशन मिलता है उससे। और पसंद आए तो डिसलाइक भी कर सकते हैं। एक खास बात, अगर आप इसे चावल के साथ खाएंगे तो चावल के साथ तो राइस के साथ तो ये बहुत ही टेस्टी लगती है सब्जी। थोड़ा सा इसे पतला करके खाइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।